बॉलीवुड और साउथ सिनेमा की खूबसूरत और टैलेंटेड अदाकारा, जो अपनी अदाओं और अभिनय से लाखों दिलों पर राज करती हैं। क्या आप जानते हैं कि दृश्यम की ये स्टार पर्दे पर उतनी ही जादुई है जितनी असल जिंदगी में? आज हम बात करेंगे उनके सफर की, जिसमें है संघर्ष, कामयाबी और ढेर सारी कहानियां। तो चलिए जानते हैं श्रेया सरन की अनसुनी दास्तान। श्रेया सरन का परिचय। आज हम आपको यहाँ पर श्रेया सरन के बारे में बताने जा रहे हैं। श्रेया सरन एक प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री और मॉडल हैं। वो तेलुगु, तमिल और हिंदी फिल्मों में काम करने के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत संगीत वीडियो के साथ की थी। उन्हें सबसे ज्यादा 2007 में रजनीकांत के साथ शिवाजी द बॉस फिल्म में देखा गया था। उनकी शादी रूसी उद्यमी आंद्रेई कोशेव से हुई है। श्रेया सरन की वर्तमान आयु 2024 में 42 वर्ष है। आइए हम आपको श्रेया सरन के जीवन से परिचित कराते हैं। व्यक्तिगत विवरण, पर्सनल डिटेल्स। पूरा नाम श्रेया सरन। जन्म 11 सितंबर 1982। जन्म स्थान हरिद्वार, उत्तराखंड, भारत। आयु 2024 में 42 वर्ष। व्यवसाय अभिनेत्री और मॉडल। धर्म हिंदू। राष्ट्रीयता भारतीय। प्रसिद्धि का कारण भारतीय टॉलीवुड की प्रसिद्ध अभिनेत्री। वैवाहिक स्थिति विवाहित। नेटवर्थ लगभग चौरासी करोड़ रुपये। श्रेया सरन का जन्म एवं प्रारंभिक जीवन। श्रेया सरन का जन्म 11 सितंबर 1982 को हरिद्वार, भारत में हुआ था और उनकी उम्र 2024 तक 42 वर्ष है। श्रेया सरन को बचपन से ही अभिनय में बहुत रुचि थी। अभिनय में अपना करियर बनाने के लिए श्रेया को उनके परिवार ने पूरा सपोर्ट किया है। श्रेया सरन की शिक्षा। श्रेया सरन ने अन्य बच्चों की तरह ही शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली पब्लिक स्कूल, रानीपुर, उत्तराखंड से प्राप्त की, जिसके बाद उन्होंने लेडी श्री राम कॉलेज, दिल्ली से साहित्य में कला स्नातक की डिग्री प्राप्त की। श्रेया सरन का परिवार। श्रेया सरन अपने परिवार के साथ रूस में रहती हैं। श्रेया सरन एक अच्छे परिवार से आती हैं। वो अपने पति और बच्चों के साथ रहती हैं। श्रेया सरन के पिता का नाम पुष्पेंद्र सरन है। वह भेल, नई दिल्ली में एक सेवानिवृत्त सिविल इंजीनियर है और श्रेया की मां का नाम नीरजा सरन है। वह एक सेवानिवृत्त रसायन विज्ञान शिक्षिका हैं। श्रेया का एक भाई है जिसका नाम अभिरूप सरन है। वह एफसीबी उल्का एडवर्टाइजिंग लिमिटेड के लिए काम करता है। श्रेया सरन शादीशुदा हैं। उनकी शादी 19 मार्च 2018 को आंद्रेई कोशेव से हुई। वो रूस के एक टेनिस खिलाड़ी और उद्यमी हैं। श्रेया सरन की एक बेटी है जिसका नाम राधा है। श्रेया सरन का करियर। श्रेया सरन ने 2001 में तेलुगु फिल्म इष्टम से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। उन्हें 2002 में संतोषम से सफलता मिली, जिसने उन्हें तेलुगु फिल्म उद्योग में लोकप्रिय बना दिया। वो 2007 की तमिल फिल्म शिवाजी द बॉस से प्रसिद्ध हुई, जिसमें उन्होंने सुपरस्टार रजनीकांत के साथ अभिनय किया। फिल्म की सफलता ने उन्हें दक्षिण भारतीय सिनेमा की प्रमुख अभिनेत्री बना दिया।
श्रेया ने तेलुगु, तमिल और हिंदी फिल्मों में अभिनय करके अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन किया है। उन्हें 2007 में आवारापन और फिर 2015 में दृश्यम से बॉलीवुड में पहचान मिली, जो बहुत बड़ी हिट रही। उन्होंने ब्रिटिश कनाडाई film the other end of the line और दीपा मेहता की मिडनाइट्स चिल्ड्रन जैसी अंतर्राष्ट्रीय परियोजनाओं में भी काम किया। श्रेया फिल्म उद्योग में एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व रही हैं, जो अपनी प्रतिभा और सुंदरता के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने व्यावसायिक ब्लॉकबस्टर और समीक्षकों द्वारा प्रशंसित फिल्मों के मिश्रण में काम किया और अपनी भूमिकाओं के लिए कई पुरस्कार जीते। उनके काम में विभिन्न भाषाओं और शैलियों में भूमिकाएं शामिल हैं। श्रेया सरन की नेटवर्थ। श्रेया सरन की नेटवर्थ 10 मिलियन डॉलर है। अगर उनकी नेटवर्थ की गणना भारतीय मुद्रा में की जाए तो ये लगभग चौरासी करोड़ रुपये होगी। श्रेया प्रति फिल्म लगभग पाँच करोड़ रुपये चार्ज करती हैं और उनकी मासिक आय लगभग पैंतीस लाख रुपये है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह एक अनुमानित नेटवर्थ है जो कम या ज़्यादा हो सकती है। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.studybymind.com पर विजिट करें। और भी अधिक अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब और इंस्टाग्राम चैनल पर बने रहें।